zinc sulphate किसान भाइयों गेहूं की फसल के लिए बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छी खाद मानी जाती है। लेकिन क्या आपको पता है कि गेहूं की फसल में हमें zinc sulphate कब और कितनी मात्रा में डालना चाहिए? और क्या आप जानते हैं किसान भाइयों कि गेहूं की फसल में zinc sulphate डालने से हमें कौन-कौन से फायदे मिलते हैं? यदि आप नहीं जानते हैं और zinc sulphate का प्रयोग करते हैं तो इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। आज आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। साथ ही यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि आगे भी आपको इसी प्रकार की वीडियो मिलती रहे। किसान भाइयों, गेहूं की फसल में गेहूं की पौधे के लिए zinc sulphate का जो रोल है वह बहुत ही महत्वपूर्ण माना जाता है। कई वर्षों से किसान भाई इसका प्रयोग कर रहे हैं, लेकिन बहुत सारे किसान भाइयों ने यह धारणा बना ली है कि zinc sulphate गेहूं में पहला पानी लगाने के बाद ही डालना चाहिए, पर ऐसा नहीं है। तो सबसे पहले आइए जानते हैं गेहूं में हमें zinc sulphate कब डालना चाहिए। किसान भाइयों, zinc sulphate डालने का जो अच्छा समय है वह है बुआई के समय। यदि आप गेहूं बुआई के समय पर zinc sulphate का इस्तेमाल करते हैं तो आपको काफी बढ़िया लाभ मिलता है। यदि आप गेहूं बुआई के समय पर zinc sulphate का प्रयोग नहीं कर पाए हैं तो इसका इस्तेमाल आप पहली सिंचाई पर भी कर सकते हैं। अगर किसान भाइयों आप पहली सिंचाई पर भी zinc sulphate का उपयोग नहीं कर पाए हैं तो जब आप अपने गेहूं की फसल में दूसरी सिंचाई करें तब भी आप zinc sulphate का प्रयोग कर सकते हैं। आपको बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अच्छा रिजल्ट प्राप्त होगा। तो ये तो बात हो गई कि गेहूं की फसल में हमें zinc sulphate कब डालना चाहिए। आइए जानते हैं कि गेहूं में zinc sulphate का क्या रोल होता है, क्या फायदे मिलते हैं। zinc sulphate का जो सबसे पहला फायदा मिलता है किसान भाइयों, यह हमारे खेत की जो मिट्टी है उसे भुरभुरी बनाता है। साथ ही नंबर दो पर किसान भाइयों, यह हमारे गेहूं के पौधे में प्रति पौधे से अधिक से अधिक कल्लों की संख्या की निर्माण की प्रक्रिया को भी बढ़ाता है, जिससे अधिक कल्ले निकलते हैं। साथ ही किसान भाइयों, जिंक हमारे गेहूं के पौधे की शक्ति और वृद्धि में भी विकास करता है और इसके साथ ही प्रकाश संश्लेषण की जो प्रक्रिया है उसे नियमित करता है, जिससे किसान भाइयों हमारे गेहूं के पौधे में अधिक मात्रा में फुटाव होता है, हरियाली बढ़िया बनी रहती है, ग्रोथ बहुत शानदार होती है। और जो सबसे बड़ा फायदा मिलता है zinc sulphate का किसान भाइयों, यह हमारे गेहूं के पौधे की रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ा देता है, जिससे छोटे मोटे रोगों से लड़ने में हमारा जो पौधा है वह सक्षम होता है। और इसके साथ ही गेहूं के जो दाने होते हैं किसान भाइयों, वह बोल्ड और वजनदार होते हैं, गुणवत्ता भी उनकी शानदार होती है, जिससे मार्केट में इनका जो प्राइस है वह आपको अधिक मिलता है। और सबसे बड़ा काम किसान भाइयों, यह हमारी गेहूं की जो पैदावार है उसको भी बढ़ाता है। सौ की जो सीधी बात है किसान भाइयों, वो ये है कि गेहूं की फसल में दानों की क्वालिटी से लेकर कल्लों की संख्या से लेकर गेहूं की ग्रोथ से लेकर हरियाली से लेकर सभी चीजों में बहुत ही बढ़िया और बहुत ही अहम रोल किसान भाइयों zinc sulphate का रहता है, तो इसका उपयोग आप जरूर करें। यदि किसान भाइयों हम zinc sulphate की मात्रा की बात करें तो यदि आप गेहूं बुआई के समय पर इस्तेमाल करना चाहते हैं या पहला पानी लगाने के बाद प्रयोग करना चाहते हैं और आप दानेदार का प्रयोग कर रहे हैं, छह से लेकर आठ किलो प्रति एकड़ के हिसाब से लेनी है, तब आपको सबसे बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। इसका प्रयोग किसान भाइयों आप पहली एवं दूसरी सिंचाई पर भी यूरिया के साथ में मिलाकर कर सकते हैं, आपको और भी बढ़िया रिजल्ट प्राप्त होंगे। zinc sulphate किसान भाइयों लिक्विड फॉर्म में भी उपलब्ध है। यदि आप लिक्विड फॉर्म का उपयोग करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं स्प्रे के माध्यम से, तब भी आपको इसका अच्छा रिजल्ट प्राप्त होगा। किसान भाइयों इस तरीके से और इस समय पर आपको इतनी ही मात्रा में जिंक का प्रयोग करना चाहिए, तब आपको किसान भाइयों इसका सबसे बढ़िया रिजल्ट गेहूं की फसल में मिलेगा और आपको बढ़िया कल्लों की संख्या मिलेगी, गेहूं की ग्रोथ शानदार होगी और भविष्य में आपकी गेहूं की फसल से आपको बढ़िया और बहुत ही शानदार पैदावार प्राप्त होगी।